Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys, इस वीडियो में जो मैं बात करूंगा vitazyme syrup के बारे में बात करूंगा, जो कि पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, कॉन्स्टिपेशन और पेट में ऐंठन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा गाइस, वीडियो को लास्ट से देखिएगा, लास्ट से देखेंगे तो आपको पूरी बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। चलिए गाइस, बिना देरी के शुरू करते हैं वीडियो। गाइस, आज जो हम बात करें vitazyme syrup के बारे में हम बात करें। अगर इसके साल्ट की बात करें, इसके अंदर क्या क्या पड़ा होता है, इसके अंदर फंगल डाइटेज होता है और कार्मिनेटिव्स होते हैं। कार्मिनेटिव्स का मतलब होता है जो कि आपके पेट में ऐंठन वगैरह होती है, कॉन्स्टिपेशन वगैरह होती है, कब्ज़ वगैरह रहती है, तो उसको दूर करने के लिए जो इस्तेमाल में लाए जाते हैं उनको कार्मिनेटिव बोलते हैं। जैसे डिल ऑयल, फेनल ऑयल, इस तरह के मॉलिक्यूल होते हैं। अगर इसके पैकेजिंग की बात करें, दो सौ एम एल का सिरप आता है और एक सौ बारह रुपये का मार्केट में मिलता है। इसका अलग अलग फ्लेवर भी आते हैं, पाइनएप्पल फ्लेवर भी मिल जाएगा और भी अलग फ्लेवर में ही मिल जाता है। अगर इसकी कंपनी की बात करें, ईस्ट इंडिया फार्मास्यूटिकल कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, इसको सेल करती है मार्केट में। अब इसके फ़ायदों की बात करें, इसके यूजेस की बात करें, इसको किस चीज़ में इस्तेमाल में लाया जाता है। जैसे कि किसी भी व्यक्ति, किसी मरीज़ की पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाती है तो उसको दुरुस्त करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए vitazyme syrup को लेने की सलाह दी जाती है। कब्ज़ की समस्या रहती है, पेट फूलने लगता है, भूख कम लगती है, तब भी इस सिरप को लेने की सलाह दी जाती है। पेट में मरोड़ रहता है, पेट में गैस वगैरह बनती है, तब भी इस सिरप को लेने की सलाह दी जाती है। यानी पेट से रिगार्डिंग जितनी भी समस्याएं होती हैं उनको दूर करने के लिए vitazyme syrup को लेने की सलाह दी जाती है। अब बात करते हैं ये सिरप किस तरह के व्यक्ति को नहीं देना होता है। जैसे किसी को pregnancy है तो उस पेशेंट को नहीं देना होता है। दो साल से नीचे के बच्चों को इस सिरप को नहीं देना होता है। किसी को इस सिरप vitazyme syrup लेने से एलर्जी होती है तो उस व्यक्ति को भी नहीं देना होता है। अब इसको कैसे इस्तेमाल करना होता है, ध्यान से सुनिए, क्योंकि हर एज के व्यक्ति को अलग-अलग डोज दी जाती है, इसलिए ध्यान से सुनिए। मैं आपको पूरी डोज बताने वाला हूँ कि बच्चों में कितनी दी जाएगी और एडल्ट में कितनी दी जाएगी। तीन से सात साल का अगर बच्चा है तो उसको ढाई एम एल देना होता है सुबह शाम, यानी खाना खाने के बाद सुबह में और शाम को ढाई ढाई एम एल देना होता है। सात से अगर तेरह साल का बच्चा है तो उसको चार एम एल देना होता है सुबह में, चार एम एल शाम को, यानी सुबह शाम आप चार चार एम एल दे सकते हैं। अगर तेरह साल से ऊपर का बच्चा है या एडल्ट है तो उसको सात एम एल सुबह शाम दे सकते हैं, यानी सात एम एल सुबह सात एम एल शाम को दिया जा सकता है। बाकी ये डोज जो पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से घटाई भी जा सकती है और बढ़ाई भी जा सकती है। एक महीने तक इस सिरप को दिया जा सकता है। एक महीने तक अगर आप इस सिरप को देंगे तो पेशेंट को भूख भी लगने लगेगी और पेट से रिगार्डिंग बीमारियां जो वो भी दूर होने लगेंगी। अब इसके जनरल साइड इफेक्ट की बात करें, अगर ये सिरप लेंगे तो आपको क्या-क्या नुकसान दे सकता है। वैसे कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, बस जनरल से साइड इफेक्ट होते हैं जो कुछ ही मरीजों में देखने को मिलते हैं, जैसे डायरिया वगैरह हो सकता है, उल्टी वगैरह हो सकती है, या किसी को एलर्जी वगैरह आ सकती है, और किसी किसी को नींद भी बहुत ज़्यादा आने लगती है इस सिरप को लेने की वजह से। तो ये गाइस मैंने बताया आपको vitazyme syrup के बारे में, तो होप सो गाइस आपको पूरा समझ में आ गया। समझ आ गया प्लीज़ वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नॉलेज वीडियो के साथ मिलेंगे हम अगली वीडियो में।